हेलो दोस्तों स्वागत आपका मेरे चैनल पर रूवीस फूड हब आज हम बनाएंगे दाबेली उसके लिए हम लेंगे एक कुकर उसमें आठ आलू डालेंगे और एक ग्लास पानी डालेंगे और एक छोटी चम्मच नमक डालेंगे फिर हम उसकी पाच सीटी करेंगे ताकि आलू अच्छे से उबल जाए फिर हम मसाला मूफली बनाएंगे उसके लिए हम लेंगे एक पैन और उसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच तेल मैंने यापे नमक वाली मूफली लिए है तेल गरम होने के बाद हम इसमें एक बड़ी कटोरी मूफली की डालेंगे और इसे सेक लेंगे फिर हम इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच काला नमक दो छोटे चम्मच ड्राइ मैंगो पाउडर यानि आमचूर पाउडर दो छोटी चम्मच चाट मसाला आदी छोटी चम्मच काली मेर्च पाउडर आदर छोटा चम्मच नमक और इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे आप मसाले अपने हिसाब से डाल सकते हो फिर हम इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर पाउडर फिर हम इसमें रेडी मेर्ट दाबेली मसाला डालेंगे एक बड़ा चम्मच और इसे मिक्स कर लेंगे अच्छे से सिखने के बाद हम इसे ठंडा कर लेंगे एक बाउल में निकालके मसाला मुफली ठंडी होने के बाद हम इसमें डालेंगे एक बड़ी चम्मच पिसी हुई चीनी और इसे मिक्स कर लेंगे मसाला मुफली तयार है हम इसे साइड में रख देंगे फिर हम लेंगे एक मिक्स्चर ग्राइंडर उसमें हम डालेंगे आधा कप लसुन एक छोटा चम्मच नमक आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर फिर हम इसे पीस लेंगे पीसने के बाद हम इसमें तीन छोटे चम्मच पानी डालेंगे और इसे अच्छे से पीस लेंगे फिर एक बावल में निकाल देंगे फिर हम इसमें पानी मिलाएंगे पानी उतना मिलाना है ताकि इसका लिक्विट फॉर्म हो जाए लसुन की चटनी हमारी तैयार है फिर हम बनाएंगे मीठी चटनी उसके लिए हम लेंगे एक कड़ाई कड़ाई में हम धाई गलास पानी डालेंगे दो कब बिना बीच के खजूर लेना है फिर इसमें डालना है आधा कप और दो बड़े चम्मच इमली के और इसे उबालना है नराम होने तक हमें इसे उबालना है फिर हम इसे एक बड़े बरतद में डालेंगे और इसे हैंड ब्लेंडर से मिक्स कर लेंगे आप इसे मिक्स्चर में भी कर सकते हो एक छोटी चम्मच काला नमक डालना है हमें इसमें और इसे मिक्स कर लेना है फिर हम इसे चन्नी से चान लेंगे झालना है चानने के बाद हम इसमें एक कप पानी डालेंगे और दो बड़े चम्मच गुड के डालेंगे यह गरम है इसके लिए गुड पिगल जाएगा फिर मीठी चटनी हमारी तयार है फिर हम एक पैन लेंगे आलू का मसाला बनाने के लिए उसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच तेल तेल गरम होने के बाद तीन बड़े चम्मच इमली की चटनी डालेंगे जो हमने बनाई थी मीठी चटनी फिर हम इसमें डालेंगे तीन बड़े चम्मच दाबेली मसाला इसे थोड़ा पानी में मिला कर डालना है हमें फिर हम इसमें लसुन की चटनी डालेंगे दो बड़े चम्मच फिर हम इसमें आलू डालेंगे मैश किये हुए फिर हम इसमें डालेंगे पंद्रा कटे हुए द्राक्ष दो बड़ा चम्मच धन्या और एक अनार्दाना आप दो भी डाल सकते हो अनार और द्राक्ष ऑप्शनल है आप चाहो तो डाल सकते हो और आप पाइनेपल के पीसेस भी डाल सकते हो फिर हम लेंगे पाव उसको साइड से कट कर लेंगे फिर हम इसमें मीठी चटनी डालेंगे वीडियो में दिखाए गए तरीके से करना है फिर हम इसमें लस्टन की चटनी डालेंगे फिर हम इसमें आलू का मसाला डालेंगे मसाला मूफली डालेंगे और प्यास डालेंगे फिर हम एक तवा लेंगे उसमें हम बटर डालेंगे और दोनों साइड से हमें दाबेली को सेकना है झालेंगे और हमारी दाबेली तैयार है अगर आपको मेरी रेसिप अच्छी लगे तो मेरी चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब करना थैंक यू धनियवाद झालेंगे